नमस्कार दोस्तों, आज हम गणगौर व्रत की कथा सुनने जा रहे हैं। यह व्रत चैत्र मास की शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है। इस दिन सुहागन स्त्रियां व्रत करती हैं। कहावत है कि इस दिन भगवान शंकर ने पार्वती जी को तथा पार्वती जी ने तमाम स्त्रियों को सौभाग्य वर दिया था। व्रत कथा आरंभ। एक समय की बात है, भगवान शंकर, पार्वती जी व नारद मुनि पृथ्वी पर भ्रमण कर रहे थे। भ्रमण करते करते तीनों एक गांव में पहुंचे। उस दिन चैत्र मास की शुक्ल तृतीया थी। गांव के लोगों को जब भगवान शिव तथा पार्वती जी के आने की सूचना मिली तो धनी वर्ग की स्त्रियां उनकी आवभगत के लिए नाना प्रकार के स्वादिष्ट भोजन बनाने में जुट गई। इस कारण उन्हें आने में देर हो गई। दूसरी ओर निम्न वर्ग की स्त्रियां जैसे घर में बैठी थी वैसे ही थाल में हल्दी, अक्षत तथा जल लेकर शिव पार्वती के पूजन के लिए चल दी। उन स्त्रियों ने अपार श्रद्धा भक्ति के साथ शिव पार्वती का पूजन किया। श्रद्धा भक्ति भाव में मग्न उन स्त्रियों को पार्वती माँ ने पहचान लिया और उनकी भक्ति रूपी वस्तुओं को स्वीकार कर उन सब के ऊपर सुहाग रूपी हल्दी का छिड़काव किया। इस प्रकार माँ गौरी से आशीर्वाद तथा मंगल कामनाएं प्राप्त कर वह स्त्रियां अपने घर चली गई। उनके बाद कुलीन वर्ग की स्त्रियां सोलह श्रृंगार अनेकों प्रकार के व्यंजन सोने के थाल में सजाकर वहां पहुंच गई। तब भगवान शंकर ने शंका व्यक्त करते हुए कहा, हे पार्वती, तुमने तमाम सुहाग रूपी हल्दी रस तो निम्न वर्ग की स्त्रियों में बांट दिया, अब इन सबको क्या दोगी? पार्वती जी ने कहा, आप इसकी चिंता ना करें, उन्हें केवल ऊपरी पदार्थों से निमित्त रस्म दिया गया है, इसलिए उनका सुहाग धोती से रहेगा। परंतु इन स्त्रियों ने जिस भक्ति भाव से समय लगाकर हमारे लिए भोजन तैयार किया है, इसलिए इन्हें मैं अपनी उंगली चीरकर रक्त सुहाग रस दूंगी और यह मेरे समान ही सौभाग्यशाली बन जाएंगी। जब कुलीन स्त्रियों ने शिव पार्वती का पूजन कर लिया तो देवी पार्वती ने अपनी उंगली चीरकर उसके रक्त को उनके ऊपर छिड़क दिया और कहा, तुम सोग वस्त्र भरणों का परित्याग कर माया मोह से रहित हो तथा तन मन धन से अपने पति की सेवा करना, तुम्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी। माँ भवानी का यह आशीर्वाद सुनकर तथा प्रणाम करके कुलीन स्त्रियां भी अपने अपने घर लौट आई।
तथा पति परायण बन गई। छिड़का हुआ खून जैसा जिसके ऊपर पड़ा था उसने वैसा ही सौभाग्य प्राप्त कर लिया। इसके पश्चात पार्वती जी ने पति की आज्ञा से नदी में जाकर स्नान किया। उन्होंने स्नान के पश्चात बालू का महादेव बनाकर पूजन किया, भोजन लगाया तथा प्रदक्षिणा करके बालू के दो कणों का प्रसाद खाकर मस्तक पर टीका लगाया। उसी समय पार्थिव लिंग से शिवजी भगवान प्रकट हो गए तथा पार्वती जी को वरदान दिया कि इस दिन जो स्त्री मेरा पूजन तथा तुम्हारा व्रत करेंगी उनके पति चिरंजीव रहेंगे तथा उन्हें अंत में मोक्ष की प्राप्ति होगी। इतना कहकर भगवान शिव अंतर्धान हो गए। इसके पश्चात पार्वती जी उस स्थान पर वापस आ गई जहां वह शिवजी भगवान तथा देवर्षि नारद को छोड़ कर गई थी। भगवान शिव ने देवी से विलंब के कारण पूछा तो देवी ने कहा, मेरे भाई भाभी नदी के किनारे मिल गए थे। उन्होंने मुझे दूध भात खाने का आग्रह किया, इसी कारण हे नाथ मुझे आने में देर लग गई। ऐसा सुनकर भगवान शंकर ने भी दूध भात खाने की इच्छा प्रकट की और वह भी नदी की ओर चल दिए। पार्वती जी ने देखा कि ढोल की पोल खुल जाएगी तो अधीर होकर अपने पति से प्रार्थना करने लगी। भगवान शंकर के पीछे पीछे चलती हुई पार्वती जी ने जब नदी की ओर अवलोकन किया तो एक सुंदर माया का महल दिखाई दिया जिसमें शिवजी भगवान के साले तथा सलहज विद्यमान थे। भगवान शिव, देवी पार्वती तथा देवर्षि नारद जब वहां पहुंचे तो सब उपस्थित परिवारजनों ने उनका स्वागत किया। दो दिनों तक तीनों ने उनका आतिथ्य ग्रहण किया और तीसरे दिन सुबह पार्वती के द्वारा चलने के आग्रह को ठुकरा दिया। इससे देवी बहुत कुपित हो गई तथा अकेली ही राह लेने लगी। तब मजबूर होकर महादेव को उनका अनुसरण करना पड़ा। नारद जी भी साथ में थे। तीनों चलते चलते काफी दूर निकल गए। सायंकाल होने पर शिवजी भगवान ने बहाना किया कि मैं तो तुम्हारे मायके में अपनी माला ही भूल आया। इस पर पार्वती जी ने माला लाने के लिए तैयार हुई, परंतु शिवजी की आज्ञा से न जा सकी। शिवजी ने नारद को वहां भेजा। जब नारद जी वहां पहुंचे तो क्या देखते हैं कि वहां न तो कोई महल है न ही कहीं माला है। इस अंधकारपूर्ण डरावने वातावरण को देखकर नारद जी बहुत आश्चर्यचकित हुए। तभी अचानक बिजली चमकने लगी और वृक्ष पर टंगी माला नारद जी को दिख गई। उसे लेकर महामुनि नारद भयभीत अवस्था में भगवान शिव और माता पार्वती के पास पहुंचे। उन्होंने अपने साथ घटी हुई घटनाओं का वर्णन किया। इस प्रसंग को सुनकर हंसते हुए शिवजी भगवान ने नारद जी से उसका मूल कारण बताया और कहा, हे देवर्षि, आपने जो कुछ भी देखा वह पार्वती जी की अनोखी माया का प्रतिफल है। वह अपने पार्थिव पूजन की बात को आपसे गुप्त रखना चाहती थी, इसलिए उन्होंने झूठा बहाना बनाया था। फिर उसे सत्य प्रमाणित करने के लिए अपने पतिव्रत धर्म की शक्ति से झूठे महल की रचना की। इस सच्चाई को उभारने के लिए ही मैंने आपको वहां पर भेजा था। ऐसा जानकर महर्षि नारद ने पार्वती जी के पतिव्रत भाव से उत्पन्न घटना की मुक्त कंठ से प्रशंसा की। जहां तक उनके द्वारा पूजन की बात को छिपाने का सवाल है, वह भी समीचीन ही जान पड़ता है, क्योंकि पूजा पाठ छिपकर ही करना चाहिए। यह मेरा आशीर्वाद है कि जो स्त्रियां इस दिन को गुप्त रूप से पति का पूजन कार्य संपादित करेंगी, उन्हें आपकी कृपा से समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी तथा उनके पति भी चिरंजीवी होंगे। क्योंकि पार्वती जी ने यह पूजा व्रत छिपाकर किया था, उसी परंपरा के अनुसार आज भी गणगौर के पूजन के समय पुरुष उपस्थित नहीं रहते। जय हो गौरी माँ, तेरी जय हो गौरी माँ। गणगौर व्रत कथा समाप्त। अगर आपको कथा पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।